महज इक्कीस वर्ष में यूपीएससी क्वालिफाई कर रिकॉर्ड बनाने वाली आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल ने 42 वर्ष पहुंचते पहुंचते जिस तरह से बदनामी के दाग हासिल किए हैं, पूरे झारखंड के साथ साथ देश भर में जग हसाई हो रही है। वहीं इस मामले पर जिस तरह से उनके CA सुमन कुमार की गिरफ्तारी हुई है, ईडी ने उन्हें देर शाम सबसे पहले सदर अस्पताल ले जाकर मेडिकल जांच कराया, उसके बाद कोर्ट में पेश कर अब जो है रिमांड में ले लिया है। लगभग पाँच दिनों तक ईडी सुमन कुमार को रिमांड में लेकर पूछताछ करेगी। सूत्र के हवाले से जो खबरें आ रही है कि इस पूरे मामले पर, इस पूरे प्रकरण पर कई और नाम, कई और सफ़ेद पोश सामने आ सकते हैं। बहरहाल इस मामले को लेकर पूरे झारखंड की राजनीतिक सरगर्मी भी तेज हो गई है और लोगों की निगाहें टिकी हुई है कि सुमन कुमार से जिस तरह से ईडी पूछताछ करेगी, सुमन कुमार और किन किन नामों का खुलासा करते हैं।
उम्र 21 साल, नाम पूजा सिंघल, आईएएस बैच 2000, कैडर झारखंड। महज 21 साल 7 दिन की उम्र में भारत की सबसे कनिष्ठ आईएएस अफसर बनी थी पूजा सिंघल। उन्हें झारखंड कैडर मिला था। उनकी पहली पोस्टिंग झारखंड के हजारीबाग के एसडीओ के रूप में की गई थी। इतनी कम उम्र में आईएएस अफसर रिकॉर्ड बनाने के बाद उनका नाम लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में दर्ज किया गया था। लेकिन जितनी तेजी से पूजा सिंघल ने झारखंड में पहचान बनाई, आज उतनी ही तेजी से आईएएस के पद ने उनकी जिंदगी बदल दी। और वजह है काला धन। बता दें कि पूजा सिंघल पर 26 करोड़ का काला धन रखने का आरोप है, जिसमें पूजा के अलावा उनके CA सुमन सिंह भी शामिल हैं। ईडी ने सुमन सिंह को रिमांड पर लिया है। कल देर शाम ईडी ने सदर अस्पताल में सुमन सिंह की मेडिकल जांच कराई। मेडिकल जांच प्रक्रिया पूरी होने के बाद ईडी सुमन सिंह को कोर्ट लेकर पहुंची। वहीं अब ईडी ने सुमन सिंह को पांच दिनों के रिमांड पर लिया है और पूछताछ भी कर रही है। साथ ही पूजा के वर्तमान पति अभिषेक झा से भी सुमन सिंह के सामने पूछताछ की जा रही है। इसके बाद अब कहना गलत नहीं होगा कि अभिषेक झा के बाद अब पूजा सिंघल से भी पूछताछ हो सकती है। साथ ही अभिषेक और सुमन से पूछताछ के बाद कई अन्य सफेद पोशों पर भी गाज गिरने की संभावना जताई जा रही है।